रूसी राष्ट्रपति vladimir putin ने Iran के नए राष्ट्रपति मसूद पेजेश्कियान से मुलाकात की है। ये मुलाकात ऐसे समय पर हो रही है जब Israel और Iran के बीच टेंशन बढ़ती जा रही है। Israel लगातार Iran समर्थक हथियारबंद संगठनों पर हमला कर रहा है। बता दें कि पुतिन और पेजेश्कियान की मुलाकात शुक्रवार को तुर्कमेनिस्तान की राजधानी अश्गाबात में एक क्षेत्रीय मीटिंग के इतर हुई। दोनों नेताओं ने मध्य पूर्व की स्थिति पर चर्चा की। देखा जाए तो हाल के वर्षों में Iran और रूस के बीच सैन्य संबंधों में घनिष्ठता आई है। खासतौर से फरवरी 2022 में यूक्रेन के आक्रमण के बाद दोनों देश करीब आए हैं। 2022 में रूस Iran के बीच में 1.7 बिलियन डॉलर के ड्रोन निर्यात समझौते पर हस्ताक्षर हुए थे। Iran ने हजारों शहीद ड्रोन की आपूर्ति की है। वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए पुतिन ने कहा, Iran के साथ संबंध हमारी प्राथमिकता है, ये बेहतर चल रहा है। हम अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र और घटनाओं के आकलन के लिए साथ काम कर रहे हैं। तो वहीं ब्रिटेन के थिंक टैंक चैथम हाउस के वरिष्ठ विश्लेषक अनिसेह बिसरी तबरीजी ने कहा, यूक्रेन के बाद से दोनों देश एक दूसरे की जरूरतों और मुद्दों पर भरोसा करने लगे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि Iran की ओर से इसे फायदे का सौदा माना जा रहा है। जानकारी के मुताबिक पेजेश्कियान ने पहले ही रूस के साथ पश्चिमी प्रतिबंधों का मुकाबला करने की इच्छा पर जोर दिया है। पुतिन के साथ मीटिंग में उन्होंने Lebanon में Israel के हमलों को लेकर भी बात की और america पर इसके समर्थन का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि Israel को क्षेत्र में निर्दोष लोगों को मारना बंद करना चाहिए। रूस पहले भी Israel की ओर से गाजा और Lebanon में आम लोगों को निशाना बनाए जाने की आलोचना कर चुका है। रूस की ओर से अक्टूबर में होने वाले ब्रिक्स समिट में शामिल होने के लिए पेजेश्कियान को निमंत्रण भेजा गया है।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24।